नमस्कार दोस्तों, आप सभी को जय हिंद। तो आज स्टार्ट करेंगे एसपीडी बुक रेलवे का है, जो कि सभी एग्जाम, रेलवे के सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो ये नया वाला बुक है, 2023 वाला है। देखिए यहाँ पे कितना है, उन्नीस सौ बिरानवे से लेकर यहाँ 2023 तक दिया हुआ है। इसमें इक्कीस वर्ष वाला दिया हुआ है, इक्कीस वर्ष के क्वेश्चन है। इसमें जो नया ग्रुप डी का एग्जाम हुआ है, Ntpc का एग्जाम हुआ है, ये सभी है इसमें। तो देखेंगे आज से डेली देखेंगे। यहाँ देखिए थ्री, ये सब इसका देखिए, इसका नया में जो निकला है उसका देखिए रेट तीन सौ चालीस रुपया कर दिया है, तीन सौ चालीस रुपये इसका रेट कर दिया है। तो चलिए यहाँ पे, यहाँ देखिए ये सब कंटेंट दिया हुआ है, मतलब क्या क्या पढ़ना है ये सब। देखिए नया में बहुत चीज़ ऐड किया है इसमें, देखिए इसको। तो चलिए क्वेश्चन पे डायरेक्ट आएंगे, ये सब देखिए। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं डायरेक्ट। नया बुक है ये दो हज़ार तेईस वाला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है भारतीय रेल अमेरिका, थोड़ा ले लेते हैं, अच्छा एक मिनट, हाँ भारतीय रेल रू, देखिए भारतीय रेल अमेरिका, रूस तथा चीन के बाद विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। क्या बोला? भारतीय रेल अमेरिका, रूस तथा चीन के बाद विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा चौथा रेलवे नेटवर्क है ये। उसके बाद बोल रहा है अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का मूल मंत्र है सुरक्षा, संरक्षा एवं समय पालन है। भारतीय रेल का मूल मंत्र क्या है? सुरक्षा, संरक्षा एवं समय पालन है, समय पालन है। आगे देखते हैं, आगे बोल रहा है अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर के बीच लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रारंभ हुई थी। क्या बोल रहा है? भारत में, भारत में सर्वप्रथम रेल कब चली थी? भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच चली थी, जो चौंतीस किलोमीटर टोटल था। इसके किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रारंभ हुई थी, जिसका नाम था, ट्रेन का नाम क्या था? Black beauty. ट्रेन का नाम था ब्लैक ब्यूटी। आगे बोल रहा है देश में प्रथम विद्युत रेल तीन फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस को मुंबई वीटी से कुर्ला के बीच चलाई गई थी। मुंबई वीटी से कुर्ला के बीच चलाई गई थी देश में प्रथम विद्युत रेल। जो विद्युत रेल था वो पर, सिर्फ देखिए प्रथम रेल अठारह सौ तिरपन में चला गया था। अब विद्युत रेल बोले, बोलेगा तो उन्नीस सौ पच्चीस में अठारह तीन, तीन फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस को चलाया गया था।
आगे बोलेगा क्वेश्चन आपको कि Deccan Queen, Deccan Queen colour दूसरा थोड़ा ले लेते हैं, सही रहेगा। यहाँ पे कौन कलर ले ले, ब्लू चलेगा क्या? देखिए डेक्कन क्वीन ऐसा ही है। डेक्कन क्वीन बिजली चलित प्रथम ट्रेन थी। डेक्कन क्वीन बिजली चलित प्रथम ट्रेन थी। भारतीय रेलवे एक्ट अठारह सौ नब्बे ईस्वी में पारित हुए थे। भारतीय रेल, रेलवे एक्ट अठारह सौ नब्बे ईस्वी में पारित हुई थी। रेलवे भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता संस्थान है। रेलवे भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता संस्थान है। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना मार्च 1905 ईस्वी में, भारतीय रेल, रेलवे बोर्ड की स्थापना मार्च 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय में की गई थी। लॉर्ड कर्जन के समय में की गई थी। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण 1950 में हुआ था। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? 1950 में हुआ था। आगे बोल रहा है देश में पहली मेट्रो रेल 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को चलाया गया था। देश में पर, यानी भारत देश में, देश में पर, पहली मेट्रो रेल 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को कलकत्ता के दमदम से टॉलीगंज तक चली थी। और दूसरी रेल मेट्रो जो कि सेवा, रेल मेट्रो सेवा दिल्ली में, दिल्ली में चलाई गई थी 24 दिसंबर 2002 को। यहाँ देखिए प्रथम बार चलाया गया था 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को कलकत्ता से दमदम, मतलब कलकत्ते में है दमदम से टॉलीगंज, तो कलकत्ता में चला गया था 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी। और दूसरी चलाया गया था दिल्ली में जो कि 24 दिसंबर 2002 को। 24 दिसंबर 2002 को शाहदरा के, शाहदरा से तीस हज़ार हजारी के बीच, शाहदरा से तीस हजारी के बीच, तीस हजारी के बीच प्रारंभ हुई थी। तो शाहदरा से तीस हजारी के बीच प्रारंभ हुई थी। आगे बोल रहा है I R C T C का अवश्य है, यानी फुल फॉर्म इसका पूछ रहा है, तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा Indian railway catering and tourism corporation, sorry corporation सही है। आगे बोल रहा है देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी है विवेक एक्सप्रेस। देश में यानी भारत देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी है विवेक एक्सप्रेस है, जो कि डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी बयालीस सौ छियालीस किलोमीटर चलती है। क्या है? देश में, भारत देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का नाम है विवेक एक्सप्रेस, जो कि डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक चलती है, जिसकी लंबाई, कुल लंबाई है, मार्ग की लंबाई बयालीस सौ छियासी किलोमीटर जाती है। रेलवे बजट को आम बजट से अलग उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में एकवर्थ समिति के सुझाव पर हुआ था। एकवर्थ समिति के सुझाव पर हुआ था और 2017 में यह पुनः सामान्य बजट में शामिल हुआ। 2017 में यह फिर पुनः सामान्य बजट में शामिल हो गया।
आगे बोल रहा है, प्रथम रेल बजट को जॉन मथाई ने पेश किया था। प्रथम रेल बजट को किसने पेश किया था? जॉन मथाई ने पेश किया था। भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है का नाम है कर्नाटक का हुबली जंक्शन प्लेटफॉर्म, कर्नाटक का हुबली जंक्शन प्लेटफॉर्म। और सबसे लंबी रेल सुरंग जो कि पीर पंजाल या बनिहाल सुरंग है, पीर पंजाल या बनिहाल सुरंग है जो कि जम्मू कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में है। और इसकी लंबाई है ग्यारह point two one five kilometre है, ग्यारह point two one five kilometre है। आगे बोल रहा है कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर है, जो कि कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में है। आगे बोल रहा है भारतीय रेलवे का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय नई दिल्ली में तथा क्षेत्रीय रेल संग्रहालय मैसूर में है। क्या बोल रहा है? भारतीय रेलवे का सब, भारतीय रेलवे का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय नई दिल्ली में, नई दिल्ली में है। और बोलेगा और क्षेत्रीय संग्रहालय मैसूर में स्थित है। आगे क्वेश्चन बोल रहा है भारत की पहली महिला, भारत की पहली मोनोरेल, भारत की पहली मोनोरेल मुंबई में एक फरवरी 2014 को प्रारंभ हुई थी। भारत में पहली बार मोनोरेल एक फरवरी 2014 को प्रारंभ हुई थी। और आगे है भारतीय रेलवे में उनहत्तर डिवीजन मंडल है, डिवीजन कहते हैं उसको, हिंदी में मंडल कहते हैं। आगे वाला भारतीय रेलवे को अठारह जोनों में बांटा गया, भारतीय रेल को अठारह जोनों में बांटा गया है। रेलवे में भर्ती हेतु इक्कीस रेलवे भर्ती बोर्ड है। जोन कितना है? अठारह। देखिए डिवीजन बोलेगा तो उनहत्तर डिवीजन, अठारह जोन और इक्कीस बोर्ड है। आगे बोलेगा भारतीय रेलवे में प्रतीक यानी लोगो में कितने तारे हैं? तो सत्रह तारे हैं, सत्रह तारे हैं भारतीय रेलवे के लोगो में। आगे बोलेगा सोलह अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है, सोलह अप्रैल को रोल सॉरी रेल दिवस मनाया जाता है। और बोलेगा कि रेल सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है? तो दस से सोलह, दस से सोलह अप्रैल को रेल सप्ताह दिवस मनाया जाता है। और रेल सिर्फ बोलेगा रेल दिवस कब मनाया जाता है? सोलह अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है। आगे बोलेगा भारत में सिर्फ महिलाओं के लिए एकमात्र ट्रेन मुंबई से, मुंबई के चर्च गेट से बोरीवली तक चलती है। भारत में सिर्फ महिलाओं के लिए एकमात्र ट्रेन मुंबई से चर्च गेट से बोरीवली तक चलती है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ है? तो पेरम्बूर तमिलनाडु में है। पेरम्बूर तमिलनाडु, तमिलनाडु स्विट्जरलैंड के मॉडल पर आधारित है, स्विट्जरलैंड के मॉडल पर आधारित है। आगे है कि रेलवे स्टाफ कॉलेज बड़ौदा में स्थित है। रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? तो बड़ौदा में स्थित है। रेलवे में आमदनी का बड़ा जरिया क्या है? तो माल भाड़ा है। माल भाड़ा रेलवे में आमदनी का सबसे बड़ा जरिया है। आगे बोल रहा है रेलवे सुरक्षा, रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ, आरपीएफ का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस अठारह सौ बिरासी में, अठारह सौ बिरासी में आरपीएफ का गठन हुआ था। अठारह सौ बिरासी में आरपीएफ का गठन हुआ था।
आगे देखेंगे विभिन्न रेलवे जोन, विभिन्न रेलवे जोन देखेंगे, मतलब रेलवे जोन यानी परिक्षेत्र रेलवे जोन देखेंगे और उसका मुख्यालय कहाँ है और वर्ष स्थापना वर्ष कब हुआ था देखते हैं। तो यहाँ देखिए बोलेगा कि मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो मुंबई वीटी मध्य रेलवे का मुख्यालय है। अब बोलेगा इसका स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में मध्य रेलवे का स्थापना हुआ था। दक्षिण रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो चेन्नई में। दक्षिण रेलवे का मुख्यालय चेन्नई में, स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में, स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में। बोलेगा पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो मुंबई चर्च गेट। पश्चिम रेलवे का मुख्यालय है मुंबई चर्च गेट है, इसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। बोलेगा पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो पूर्व रेलवे का मुख्यालय कलकत्ता में है, कलकत्ता में, और उन्नीस सौ बावन में स्थापना हुआ था। आगे बोला उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो उत्तर रेलवे का मुख्यालय नई दिल्ली में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। आगे क्या बोलेगा, आगे बोलेगा पूर्व उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो पूर्व उत्तर रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। आगे बोलेगा दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो कोलकाता में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में हुई थी। आगे बोलेगा पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो मालीगांव उन्नीस सौ अंठावन में स्थापना हुई थी। पूर्वोत्तर रेलवे का पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का मुख्यालय मालीगांव, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। आगे बोलेगा दक्षिण मध्य रेलवे की स्थापना का वहाँ दक्षिण रेलवे दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो सिकंदराबाद। ये इसकी स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ छियासठ में। आगे बोलेगा पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो हाजीपुर, इसकी स्थापना दो हज़ार दो में हुई थी, दो हज़ार दो में हुई थी। आगे अगर बोलेगा कि उत्तरी उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो जयपुर है, इसकी स्थापना दो हज़ार दो में हुई। उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जयपुर, इसकी स्थापना दो हज़ार दो में। बोलेगा दक्षिणी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, तो हुबली। दक्षिणी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, हुबली, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन। बोलेगा उत्तरी मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, इलाहाबाद, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन। उत्तरी मध्य रेलवे का मुख्यालय इलाहाबाद, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन। पूर्वी तटवर्ती रेलवे का मुख्यालय भुवनेश्वर, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन। पूर्वी तटवर्ती रेलवे का मुख्यालय भुवनेश्वर, इसका स्थापना दो हज़ार तीन। बोले पश्चिमी मध्य रेलवे का मुख्यालय जबलपुर, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन। उसके बाद बोलेगा दक्षिणी पूर्व दक्षिणी पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय बिलासपुर, इसकी स्थापना दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन। उसके बाद मेट्रो रेल कोलकाता का मुख्यालय कहाँ है, तो कोलकाता में ही है, इसकी स्थापना दो हज़ार दस में हुई थी। और बोलेगा दक्षिण तटीय रेलवे का मुख्यालय विशाखापत्तनम दो हज़ार उन्नीस में स्थापना हुआ था इसका, दो हज़ार उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। आगे बोलेगा कि भारतीय रेलवे गेज, मतलब इसका लंबाई बताना है, फीट में कितना है और मीटर में कितना है। तो बोलेगा कि तीन गो गेज होता है, अभी फ़िलहाल में है चारों गेज, लेकिन फ़िलहाल अभी तीनों गेज चलता है। तो ब्रॉड गेज, ब्रॉड गेज की बोलेगा लंबाई फीट में कितना है तो पाँच फीट छः इंची। ब्रॉड गेज की लंबाई फीट में पाँच फीट छः इंची और मीटर में बोलेगा तो one point six seven six metre है, one point six seven six metre है। और अगर बोलेगा मीटर गेज की लंबाई कितना है तो फीट में तो three point three three feet है और मीटर, मीटर तो ऑलरेडी नाम है तो एक मीटर हो जाएगा इसका। आगे बोलेगा नैरो गेज, नैरो गेज की लंबाई फीट में कितना है तो two point six metre, sorry two point six feet है, टू पॉइंट सिक्स फीट है। इसकी लंबाई बोलेगा मीटर में तो zero point seven six two, zero point seven six two. आगे बोलेगा कि रेल इंजन निर्माण केंद्र, रेल इंजन निर्माण केंद्र तो कहाँ कहाँ बनता है, यहाँ देखिए चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स, चितरंजन विद्युत इंजन निर्माण होता है। देखिए चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ है तो चितरंजन में ही है। और ये क्या करता है, मतलब क्या बनाता है तो विद्युत इंजन का निर्माण करता है वहाँ। आगे बोलेगा डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ है तो वाराणसी में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ है तो वाराणसी में है। और ये क्या करता है तो डीजल इंजन निर्माण करता है, डीजल इंजन निर्माण करता है। आगे बोलेगा कि diesel component works Patiala, diesel components works कहाँ है तो पटियाला में है। और ये क्या करता है तो डीजल इंजन के कल पुर्जे का निर्माण करता है। आगे बोलेगा Tata engineering and locomotive company limited कहाँ है तो चितरंजन में है। कहाँ है? चितरंजन में है। और ये क्या बनाता है तो डीजल इंजन का निर्माण करता है। आगे बोलेगा diesel locomotive company Jamshedpur, diesel locomotive company कहाँ है तो जमशेदपुर में है। ये क्या करता है तो यहाँ डीजल इंजन का निर्माण करता है, डीजल इंजन का निर्माण करता है। आगे बोलेगा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड कहाँ है तो भेल, भेल कहाँ है? भोपाल में है। भोपाल ये क्या करता है तो विद्युत इंजन का निर्माण करता है, विद्युत इंजन का निर्माण करता है। आगे बोलेगा ये रेल डिब्बे का निर्माण केंद्र मतलब है रेलवे में। तो यहाँ देखिए इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ है? पेरम्बूर तमिलनाडु में है। आगे बोला रेल कोच फैक्ट्री कहाँ है? कपूरथला में। रेल कोच फैक्ट्री कहाँ है? कपूरथला पंजाब में स्थित है। आगे बोलेगा भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड कहाँ है? बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। आगे बोलेगा व्हील एंड एक्सल प्लांट कहाँ है? बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। आगे बोलेगा, आगे है कि Jessop and company limited Kolkata, Jessop and company limited कहाँ है? कोलकाता में स्थित है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोलेगा, कलर दूसरा लेते हैं।
आगे बोला स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? तो जॉन मथाई थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? तो जॉन मथाई थे। आगे बोलेगा देश की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? तो ममता बनर्जी थी। देश की पहली महिला मंत्री रेल मंत्री ममता बनर्जी। आगे बोलेगा भारत की सबसे तेज चलने वाली गाड़ी का नाम क्या है? रेलगाड़ी का नाम वंदे भारत एक्सप्रेस, जो कि अब नाम ट्रेन एटीन के नाम से जाना जाता है। अब क्या न, ट्रेन एटीन के नाम से जाना जाता है। इसकी शुरुआत पंद्रह फरवरी 2019 को दिल्ली से वाराणसी के बीच हुई थी। दिल्ली से वाराणसी के बीच उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार उन्नीस को हुआ था। आगे बोल रहा है राजधानी एक्सप्रेस सर्वप्रथम एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को दिल्ली और हावड़ा के बीच चली थी। राजधानी एक्सप्रेस सर्वप्रथम एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को दिल्ली और हावड़ा के बीच चली थी। कोंकण रेल की स्थापना 26 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को हुई थी। कोंकण रेल की स्थापना 26 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को हुई थी। परियोजना भारतीय रेलवे की बहुउद्देशीय और बृहत्तम रेल परियोजना है, जिसकी लंबाई 760 किलोमीटर है। यह रोहा से मंगलुरु तक चलती है। कर्नाटक में मंगलुरु है, तो रोहा से मंगलुरु मंगलुरु तक मतलब चलती है। आगे है कोंकण रेल। कोंकण रेल का मुख्यालय कहाँ है? तो गो गोवा में है, पणजी में। पणजी में। यह महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल को जोड़ती है। यह महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल को जोड़ती है। सर्वप्रथम वातानुकूलित रेलगाड़ी मुंबई और बड़ौदा के बीच चली थी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी। रेल कर्मचारी बीमा योजना उन्नीस सौ सतहत्तर में लागू हुआ था। रेल कर्मचारी बीमा योजना उन्नीस सौ सतहत्तर में लागू हुआ था। रेल यात्री बीमा योजना उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ हुई थी। रेल यात्री बीमा योजना उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ हुई थी। आगे है कि दक्षिण पूर्व रेलवे का को ब्लू चिप कहा जाता है। दक्षिण पूर्व रेलवे को ब्लू चिप कहा जाता है। आगे बोल रहा है देश में उत्तर रेलवे की लंबाई सबसे अधिक है। देश में, भारत देश में उत्तर रेलवे के मुख्यालय सबसे अधिक है और पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का सबसे कम है और पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का सबसे कम है। देश का सबसे लंबा सबसे लंबा रेल सड़क पुल है बोगी बोगीबील, जिसकी लंबाई four point nine four point nine kilometre है। यह ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है। यह ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है, जो असम के असम से अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है, जो असम से असम को अरुणाचल प्रदेश से जोड़ता है। आगे अगर बोलेगा कि रेलवे मार्ग की कुल लंबाई कितना है, तो रेलवे मार्ग की लंबाई अभी दो हज़ार तेईस तक के है उनहत्तर हज़ार एक सौ बिरासी किलोमीटर है। उनहत्तर हज़ार एक सौ बिरासी किलोमीटर है। भारतीय रेलवे में सर्वप्रथम महिला रेलवे ड्राइवर कौन थे? तो सुरेखा शंकर यादव। यहाँ सुरेखा यादव दिया है, लेकिन इसका पूरा नाम है सुरेखा शंकर यादव। तथा सर्वप्रथम महिला डीजल रेलवे इंजन ड्राइवर है श्रुति मुमताज कथवाला।
श्रुति मुमताज कथवाला। और समझौता एक्सप्रेस भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है। समझौता एक्सप्रेस भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है और मैत्री एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच चलती है। भारत और बांग्लादेश के बीच मैत्री एक्सप्रेस और भारत और पाकिस्तान के बीच समझौता एक्सप्रेस चलती है। आगे बोलेगा कि रेल दुर्घटना सर्वप्रथम 25 जनवरी अठारह सौ उनहत्तर को भोरघाट, भोरघाट कहाँ है? पुणे से मुंबई मार्ग में है। मुंबई, पुणे से मुंबई मार्ग में हुआ था, जो कि रेल दुर्घटना सबसे पहले बार कब हुआ था? 25 जनवरी अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था, अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। आगे बोल रहा है कि रेल दुर्घटना के कारण इस्तीफा देने वाले भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? तो लाल बहादुर शास्त्री थे, लाल बहादुर शास्त्री थे। आगे बोल रहा है कि देश का सबसे पुराना भाप इंजन का नाम क्या है? तो फेरी क्वीन है, जिसकी, जिसका निर्माण 1855 में किया गया था, जिसका निर्माण 1855 में हुआ था। देश का सबसे पुराना भाप इंजन फेरी क्वीन है, जिसका निर्माण 1855 में हुआ था, 1855 में हुआ था। आगे बोलेगा, आगे बोलेगा George Stephens, George Stephenson, Stephens railway का पितामह कहलाता है, रेलवे का पितामह का पिता कहते हैं। और संयान टू डिब्बे में कुल बिरासी बट्टा अठहत्तर बर्थ होते हैं, बिरासी बट्टा अठहत्तर बर्थ होते हैं, जिसको स्लीपर कहते हैं, स्लीपर, ये संयान को स्लीपर कहते हैं। उसके बाद बोला पहला प्लेटफॉर्म टिकट लाहौर में जारी हुआ था। भारत का पहला प्लेटफॉर्म टिकट लाहौर में हुआ, लाहौर में जारी हुआ था। तो बोलेगा अब लाहौर में कैसे हुआ था? लाहौर तो पाकिस्तान में है। तो पहले उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अगर बोलेगा तो भारत और पाकिस्तान एक ही था, तो पहला टिकट लाहौर में स्थापित हुआ था। आगे बोला सर्वप्रथम प्रथम कंप्यूटरीकृत यात्री आरक्षण व्यवस्था 15 नवंबर 1985 को नई दिल्ली में हुआ था। प्रथम कंप्यूटरीकृत यात्री आरक्षण व्यवस्था 15 नवंबर 1985 में नई दिल्ली में हुआ था, नई दिल्ली में हुआ था। आगे बोलेगा कि भारतीय रेल, भारतीय रेलवे में सर्वप्रथम तत्काल आरक्षण सेवा 20 दिसंबर 1977 को प्रारंभ की गई थी। भारतीय रेलवे में सर्वप्रथम तत्काल आरक्षण सेवा 20 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को प्रारंभ की गई थी, उन्नीस सौ संतानवे को प्रारंभ की गई थी। पहली वातानुकूलित डबल डेकर ट्रेन 1 अक्टूबर 2011 को हावड़ा से धनबाद के बीच चली थी, हावड़ा से धनबाद के बीच चली थी। तो हावड़ा कहाँ है? हावड़ा पश्चिम बंगाल में है और धनबाद कहाँ है? झारखंड में है। आगे बोल रहा है विश्व में प्रथम रेल इंग्लैंड में 27 सितंबर 1825 को, 27 सितंबर 1825 को स्टॉकन ने स्टॉकन से डॉल डॉर्लिंगटन तक चली थी।
आगे बोल रहा है कि विश्व का सबसे लंबा रेलवे मार्ग, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरिया है, ट्रांस साइबेरिया है, जो कि लेनिनग्राड से लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टॉक तक रूस में है, चलती है। लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टॉक तक रूस में चलती है। विश्व की बड़ी रेल सुरंग सीकन है। सीकन कहाँ है? जापान में है। विश्व की सबसे बड़ी रेल सुरंग है सीकन। सीकन कहाँ है? जापान में है। और बोलेगा विश्व में पहली मेट्रो रेल लंदन में दस जनवरी को, दस जनवरी अठारह सौ तिरपन सॉरी तिरसठ को चली थी। दस जनवरी अठारह सौ तिरपन तिरसठ को चली थी लंदन में। अगर आगे बोलेगा, आगे है कि भारत दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप है। भारत दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप है। तो इसमें कौन कौन से देश आते हैं एशिया में, दक्षिण एशिया में? तो यहाँ हो जाएगा पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान एवं बांग्लादेश आता है। पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान एवं बांग्लादेश आता है। इसका सबसे बड़ा देश है, इसका सबसे बड़ा देश है, उपमहाद्वीपों का सबसे बड़ा देश है। इसका प्राचीन नाम आर्यावर्त एवं जम्बूद्वीप है। इसका प्राचीन नाम आर्यावर्त एवं जम्बूद्वीप है। आगे बोल रहा है कि अधिकांश भारतीय कॉकेशियाई या कॉकेशियाई या कॉकेसाइड, कॉकेशियाई या कॉकेसाइड मानव प्रजाति समूह से संबंधित है। मानव प्रजाति समूह से संबंधित है। सर्वप्रथम ईरानियों ने भारत को, सर्वप्रथम ईरानियों ने भारत को हिंदुस्तान एवं यूनानियों ने, सॉरी यहाँ पे देखिए ईरानी है, हम ईरानी बोल दिए ना, एक मिनट फिर से देख लेते हैं। सर्वप्रथम ईरानियों ने, ईरानियों ने भारत को हिंदुस्तान एवं यूनानियों ने इसे इंडिया कहा था, एवं यूनानियों ने, यूनानियों ने इंडिया कहा था और ईरानियों ने हिंदुस्तान कहा था। आगे है कि भारत के उत्तर में, भारत के उत्तर में नेपाल, भूटान और चीन है। भारत के उत्तर में नेपाल, भूटान और चीन है, जबकि दक्षिण में श्रीलंका एवं हिंद महासागर है, जबकि दक्षिण में श्रीलंका और हिंद महासागर है। भारत के पूर्व में बांग्लादेश, म्यांमार एवं बंगाल की खाड़ी है तथा पश्चिम में पाकिस्तान और अरब सागर है। पश्चिम में पाकिस्तान और अरब सागर है। पश्चिम में पाकिस्तान और अरब सागर है। अगर आपको बोले कि भारत एकमात्र ऐसा देश है, भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके नाम पर किसी महासागर, यानी किसी महासागर का नाम है जिसको कहते हैं हिंद महासागर, हिंद महासागर नामकरण किया गया भारत के नाम पर। और हिंद महासागर, हिंद महासागर का अन्य नाम क्या है? तो रत्नाकर है। रत्नाकर हिंद महासागर का अन्य नाम है। शांत क्षेत्र एवं सात समुद्रों की कुंज कहा जाता है। शांत क्षेत्र एवं सात समुद्रों की कुंज कहा जाता है।
किसको कहा जाता है? तो हिंद महासागर को कहा जाता है। आगे है आगे है हिंदी महासागर, हिंदी सॉरी हिंद महासागर का पश्चिमी भाग अरब सागर, हिंद महासागर का पश्चिमी भाग अरब सागर एवं पूर्वी भाग बंगाल की खाड़ी कहलाती है। हिंद महासागर की पश्चिमी भाग अरब सागर एवं पूर्वी भाग बंगाल की खाड़ी कहलाता है। भारत में समुद्र तल तल से औसत ऊंचाई चेन्नई के समुद्र तट से मापी जाती है, चेन्नई के समुद्र तट से मापी जाती है। भारत में सर्वाधिक पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश एवं पश्चिमी राज्य गुजरात, पश्चिमी राज्य गुजरात एवं उत्तरी राज्य बोलेगा उत्तरी राज्य हिमाचल प्रदेश एवं दक्षिणी राज्य तमिलनाडु है, तमिलनाडु है। अगर आपको बताएं कि देश में केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक उत्तरी भाग में कौन है तो लद्दाख में है, और बोलेगा दक्षिणी भाग में कौन है तो अंडमान निकोबार है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। और बोलेगा भारत की मुख्य भूमि, भारत की मुख्य भूमि आठ आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ डिग्री सात मिनट से अड़सठ डिग्री सात मिनट और संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। एक बार और इसको देख लेते हैं। भारत के मुख्य भूमि आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और एवं अड़सठ डिग्री सात मिनट और संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य स्थित है। आगे है कि अक्षांशीय देशांतीय विस्तार में तीस डिग्री का अंतर है, तीस डिग्री का अंतर है। कर्क रेखा साढ़े कर्क रेखा तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश में और भारत भूभाग को दो बराबर भागों में बांटती है। कर्क रेखा भारत भूभाग को दो भागों में बांटती है, जो कि अपन भारत के झारखंड राज्य से, झारखंड के रांची से गुजरती है कर्क रेखा। कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है, बीचों बीच बोलेगा तो झारखंड रांची से। कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है, उसमें क्या है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है। एक बार और ये राज्य का देख लेते हैं नाम। आठ राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है कर्क रेखा, आठ राज्य से। अगर आपको बता दें कि कर्क रेखा का सर्वाधिक भाग मध्य प्रदेश से तथा न्यूनतम भाग राजस्थान से गुजरती है। कर्क रेखा का सर्वाधिक भाग मध्य प्रदेश एवं सबसे कम भाग राजस्थान से गुजरती है। भारत का भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, द्वीप समूह के गेट निकोबार में छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है, उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। आगे बोल रहा है कि बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर दिखाओ, जो प्रयागराज के, जो प्रयागराज, प्रयागराज के कहाँ से गुजरती है? प्रयागराज के नैनीताल, प्रयागराज से नैनीताल गुजरती है, जो भारत का मानक समय रेखा माना जाता है। जो प्रयाग नैनीताल, प्रयागराज से नैनीताल मानक रेखा माना जाता है। जो ग्रीन बीच, जो ग्रीन बीच माध्य समय यानी जीएमटी से पाँच घंटा, पाँच घंटा तीस मिनट आगे है, पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। भारत के पूर्वी तथा पश्चिमी सुदूर बिंदुओं को स्थानीय समय लगभग दो घंटे का अंतर है, लगभग कितना? दो घंटे का अंतर है। आगे है कि बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा भारत के पांच राज्यों यानी उत्तर, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है। भारत देखिए पांच राज्य कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है। आगे बढ़ रहा है भारतीय मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा छत्तीसगढ़ राज्य के सूरजपुर जिला में एक दूसरे को आपस में काटती है, एक दूसरे को आपस में काटती है। अगर बोले कि भारत में नौ तटीय राज्य है, भारत में कितना है? नौ तटीय राज्य है। नौ तटीय राज्य का नाम कौन कौन सा है? तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल है, एवं पश्चिम बंगाल है। भारत के सोलह राज्य तथा दो केंद्रशासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा से लगी है, जिसमें सबसे लंबी सीमा पश्चिम बंगाल की है। सबसे लंबी सीमा पश्चिम बंगाल की है, बांग्लादेश के साथ है। आगे है केंद्रशासित प्रदेश पुडुचेरी, पर केंद्रशासित प्रदेश पुडुचेरी तीन राज्यों में फैली है, जिसका जिला यमन, आंध्र प्रदेश, कराइल, कराईकल एवं पुडुचेरी, तमिलनाडु तथा माहे केरल में स्थित है। माहे केरल में स्थित है। आगे है भारत में कुल बीस राज्यों, भारत में कुल बीस राज्य स्थल स्थल रुद्ध यानी लैंड लॉक है। इनमें पांच राज्य हरियाणा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, झारखंड ये भू आवेशित है।
जिनकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करती। ये ये पांच राज्य है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को नहीं टच करती है। कौन कौन है? हरियाणा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश एवं झारखंड। ये पांच गो राज्य है जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा से नहीं लगती है। आगे बोल रहा है कि उत्तर प्रदेश सर्वाधिक राज्य यानी सर्वाधिक राज्य आठ राज्य और आठ राज्य और दिल्ली को स्पर्श करते हैं। दिल्ली यानी केंद्र शासित प्रदेश को स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक सीमा मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश से एवं सबसे कम सीमा हिमाचल प्रदेश से लगती है। भारत की प्रादेशिक जल सीमा तट, भारत की प्रादेशिक जल सीमा तट बारह समुद्री मील है, जिस पर भारत का अधिकार है, जिस पर भारत का अधिकार है। एक समुद्र मील यानी इसको नॉटिकल मील कहते हैं। एक समुद्र मील बराबर होता है one point eight five two kilometre के बराबर होता है। एक समुद्र मील बराबर होता है one point eight five two kilometre के बराबर होता है। भारत का संलग्न क्षेत्र से चौबीस समुद्री मील तक है। भारत का संलग्न क्षेत्र तट से चौबीस समुद्री मील तक है, जिस पर भारत को सीमा शुल्क वसूली एवं वित्तीय अधिकार प्राप्त है, जिस पर वित्तीय अधिकार प्राप्त है। भारत का अन्य आर्थिक क्षेत्र, भारत का अन्य आर्थिक क्षेत्र तट से दो सौ समुद्री मील तक है, जिस पर भारत को सागरीय जीवों तथा समुद्री खनिजों के संरक्षण एवं वैज्ञानिक अनुसंधानों का अधिकार प्राप्त है। आगे बोले तो यहाँ है भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है गॉडविन ऑस्टिन, जिसको के टू कहते हैं, के टू भी कहते हैं, जो काराकोरम श्रेणी यानी लद्दाख में काराकोरम है, काराकोरम श्रेणी में स्थित है। धनुषकोडी, धनुषकोडी पंबन द्वीप तमिलनाडु राज्य, पंबन द्वीप कहाँ है? तमिलनाडु राज्य में है, जो कि भारतीय क्षेत्र का अंतिम शहर है धनुषकोडी, धनुषकोडी है अंतिम राज्य। उसके बाद है भारत एक दृश्य में देखेंगे कि अवस्थित है भारत उत्तरी गोलार्ध एवं पूर्वी देशांतर में स्थित है भारत। भारत की आकृति है चतुष्कोणीय। भारत की राजधानी नई दिल्ली है। भारत का जलवायु है मानसूनी है। भारत की कुल राज्य कितना है? अट्ठाईस राज्य है। भारत की कुल राज्य अट्ठाईस राज्य है। उसके बाद भारत की केंद्र शासित प्रदेश की कुल संख्या कितना है? आठ है। भारत की कुल क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। भारत विश्व भारत विश्व क्षेत्रफल में भारत का विश्व क्षेत्रफल में भारत का प्रतिशत कितना है? तो two point four two percent है भारत का स्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान क्या है? तो सातवां है। क्षेत्रफल की दृष्टि से एशिया में स्थान क्या है? तो दूसरा है। एशिया में दूसरा है, पहला चीन, दूसरा भारत है।
अगर बोलेगा कि क्षेत्रफल में भारत से भारत से छः बड़े देश कौन है तो रूस है, कनाडा है, चीन है, अमेरिका है, ब्राज़ील है, ऑस्ट्रेलिया है। और सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन है भारत में तो हिंदी है। और दूसरा बोलेगा, दूसरा सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा तो बांग्ला है। उसके बाद बोलेगा सबसे बड़ा जनजाति कौन है भारत में तो भील है और दूसरा गोंड है। सबसे बड़ा जनजाति भील है, दूसरा गोंड है भारत में। अक्षांशीय स्थित है आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में और देशांतरीय स्थिति है अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर में स्थित है भारत। अगर आगे बोले उत्तर से दक्षिण लंबाई कितना है भारत का तो बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर उत्तर से दक्षिण है और पूर्व से पश्चिम बोलेगा तो ये उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर पूर्व से पश्चिम है। पूर्वी बिंदु कीबूथ जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। पूर्वी बिंदु का क्या नाम है तो कीबूथ जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और पश्चिमी बिंदु है जो कि पश्चिमी बिंदु का नाम है गुहार मोती, जिसको गौरव माता भी कहते हैं, यह गुजरात में स्थित है, गौर माता भी कहते हैं। उसके बाद है उत्तरी बिंदु है इंदिरा कॉल है जो लद्दाख में स्थित है। लद्दाख में सियाचिन ग्लेशियर के काराकोरम दर्रे में स्थित है, काराकोरम दर्रे में स्थित है। आगे बोल रहा है भारत के मुख्य भूमि का दक्षिण दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी, जिसको केप मेमोरियन के नाम से भी जाना जाता है, ये तमिलनाडु में स्थित है। सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन है तो इंदिरा पॉइंट है। सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है। इसका अन्य नाम क्या है तो पिगमिलियन या पारसन पॉइंट है, पारसन पॉइंट है। दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से दूरी कितना है तो आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर है। दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से दूरी कितना है तो आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर है। स्थल सीमा की कुल लंबाई कितना है तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। स्थल सीमा की कुल लंबाई कितना है तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। और बोले आपको कि मुख्य भूमि से मुख्य भूमि के तट की लंबाई कितना है तो इकसठ सौ किलोमीटर है। मुख्य भूमि मुख्य भूमि की तट की लंबाई कितना है तो इकसठ सौ किलोमीटर है। और द्वीपों समूह तटीय लंबाई कितना है, द्वीपों सहित द्वीपों सहित तटीय लंबाई कितना है तो पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर है, पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर है। समुद्र तट से लगे राज्यों की कुल सीमा कितना है, संख्या कितना है नौ। समुद्र तट से लगे कुल राज्यों की संख्या है नौ। अगर बोले आपको कि सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन है तो गुजरात है सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य। सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य कौन है तो गोवा सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य है। अगर आपको बोले कि सबसे छोटी तटरेखा वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? केंद्र शासित प्रदेश राज्य मतलब या राज्य अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। प्रायद्वीपीय भारत या भारत की दूसरी सबसे सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन है? तो आंध्र प्रदेश है। सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन है? तो महाराष्ट्र है। न्यूनतम नगरीकृत राज्य कौन है? तो हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश है जो कि पहाड़ा क्षेत्र है तो कम में होगा उधर। उसके बाद वो है सर्वाधिक वनाच्छादित वनाच्छादित राज्य कौन है? तो मध्य प्रदेश है, यानी सबसे ज़्यादा वन कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। और सबसे न्यूनतम वनाच्छादित राज्य कौन है? सबसे कम वन कहाँ है? तो हरियाणा में है। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन है? तो मासिनराम मेघालय में स्थित है। मासिनराम कहाँ है? मेघालय में स्थित है। न्यूनतम वर्षा वाला स्थान कहाँ है? तो लेह लद्दाख में स्थित है। लेह लद्दाख में स्थित है। और आपको बोले कि सबसे ठंडा सबसे ठंडा स्थान कौन है? तो द्रास लद्दाख में स्थित है। सबसे ठंडा स्थान कहाँ है? तो द्रास लद्दाख में स्थित है। हिमालय से लगे राज्यों की कुल संख्या कितना है? तो दस है। हिमालय से लगे कुल राज्यों की संख्या कितना है? तो दस है। कितना है? दस है। आगे देखते हैं। आगे है भारत के पड़ोसी देशों की संख्या कितना है? तो नौ है। भारत की कुल पड़ोसी देशों की संख्या कितना है? नौ है, जिसमें सात स्थलीय और दो जलीय सीमा से लगते हैं। सात स्थलीय और दो जलीय सीमा से लगते हैं। तीन देश कौन है? सॉरी, तीन देश बांग्लादेश, म्यांमार एवं पाकिस्तान भारत की स्थल एवं जल सीमा दोनों से लगती है। देखिए, भारत सिर्फ स्थल से लगता है सात और सिर्फ जलीय से लगता है दो, लेकिन तीन को ऐसा देश है जो कि स्थल से भी और जल से भी लगता है, जिस जिसमें है एक बांग्लादेश है, दूसरा म्यांमार है, तीसरा पाकिस्तान है। अगर बोले आपको आगे कि भारत भारत के स्थलीय सीमा से लगे सात देश कौन है? तो पाकिस्तान। स्थलीय सात कौन है? तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार एवं बांग्लादेश है तथा बांग्लादेश है। भारत की स्थलीय सीमा उत्तर में चीन एवं नेपाल है। उत्तर में चीन एवं नेपाल है। उत्तर पश्चिम में अफगानिस्तान है। उत्तर पश्चिम में अफगानिस्तान है। पश्चिम में पाकिस्तान है। पूर्व में बांग्लादेश है एवं म्यांमार है। पूर्व में बांग्लादेश एवं म्यांमार है तथा पूर्व उत्तर पूर्व में भूटान से मिलती है। उत्तर पूर्व में भूटान से मिलती है। भारत का भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन है? भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश भूटान है। भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश भूटान है। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश के साथ, जबकि सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा अफगानिस्तान अफगानिस्तान के साथ लगती है। अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर के आसपास लगती है।
पंजशीर घाटी, पंजशीर घाटी कहाँ है? तो अफगानिस्तान में स्थित है। पंजशीर घाटी अफगानिस्तान में स्थित है। भारत के जलीय सीमा से लगे दो देश कौन है? तो मालदीव एवं श्रीलंका है। मालदीव एवं श्रीलंका है जो हिंद महासागर में स्थित है, जो हिंद महासागर में स्थित है। भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी देश श्रीलंका एवं जिसका पूरा नाम सिलोन है, सिलोन है। यह समुद्र के उस पार है। सिलोन पुराना नाम है श्रीलंका का। पाक जल संधि व मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, तमिलनाडु के भारत को श्रीलंका से अलग करती है, भारत को श्रीलंका से अलग करती है, तमिलनाडु के इधर है। आगे है कि श्रीलंका रत्नों का महाद्वीप समु-, पूर्वी समुद्र की स्वामिनी तथा भारत की चाय बूंद कहलाती है। श्रीलंका रत्नों का महाद्वीप पूर्वी समुद्र की स्वामिनी तथा भारत की चाय बूंदे कहलाती है। श्रीलंका के बाद, श्रीलंका के बाद भारत का दूसरा निकटतम समुद्री पड़ोसी देश इंडोनेशिया है, जो निकोबार द्वीप समूह के ग्रेट निकोबार में स्थित है, जो ग्रेट निकोबार में स्थित है। आगे है, भारत के कुल सोलह राज्य हैं तथा दो केंद्रशासित प्रदेश। सोलह राज्य मतलब ऐसे राज्य अट्ठाईस है और आठ केंद्रशासित प्रदेश है, लेकिन यहाँ बोल रहा है, आगे क्वेश्चन पूरा देखिए। भारत के कुल सोलह राज्य तथा दो केंद्रशासित प्रदेश, जहाँ की जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्रशासित हुआ और पड़ोसी देशों की सीमा से लगते हैं, ये सभी मतलब पड़ोसी देशों की सीमा से लगता है सोलह राज्य और दो केंद्रशासित प्रदेश है ऐसे। और टोटल बोलेगा राज्य और केंद्रशासित प्रदेश तो अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्रशासित प्रदेश अभी वर्तमान में है। और बोलेगा भारत देश की सीमाएं प्राकृतिक एवं मानव निर्मित दोनों प्रकार की है, दोनों प्रकार की है, दोनों प्रकार की है। अगर आपको बोले कि मानव निर्मित सीमा में कुछ सीमा अध्यारोपित है, अध्यारोपित है होती है, जो किसी बाह्य शक्ति द्वारा आरोपित होती है, जो किसी बाह्य शक्ति द्वारा आरोपित होती है। भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा अध्यारोपित सीमा का एक उदाहरण है, अध्यारोपित सीमा का एक उदाहरण है। सरक्रीक विवाद भारत पाकिस्तान के बीच स्थित है। सरक्रीक विवाद कौन देश के बीच है? भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। सरक्रीक कहाँ है? सरक्रीक कक्ष, सरक्रीक कक्ष दलदली भूमि का है, दलदली भूमि होता है जो कि सरक्रीक कक्ष के केरन से, गुजरात में कच्छ के केरन है, को पाकिस्तान से अलग करती है। रेड क्लिफ भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा है, जिसका निर्धारण पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सर रेड क्लिफ द्वारा किया गया था। पंद्रह अगस्त सर उन्नीस सौ सैंतालीस को सर रेड क्लिफ द्वारा स्थापित किया गया था, जो कि इसमें दो मुल्क अलग हो गया था, भारत और पाकिस्तान। आगे है भारत का भूभाग जो पाकिस्तान के कब्जे में है, भारत का वह भूभाग जो पाकिस्तान के कब्जे में है उसको पाक अधिकृत कश्मीर कहते हैं, जिसको पी ओ के भी शॉर्टकट में कहते हैं।
पीओके की राजधानी कहाँ है? तो मुजफ्फराबाद है। पीओके की राजधानी मुजफ्फराबाद है। विश्व का सर्वोच्च शिखर है माउंट एवरेस्ट है। सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट है विश्व का। अगर आप आगे बोले इसकी माउंट एवरेस्ट की लंबाई कितना है? तो अट्ठासी सौ पचास मीटर है माउंट एवरेस्ट की लंबाई, जो कि नेपाल में स्थित है। नेपाल में स्थित है। नियंत्रण रेखा जिसको एल ओ सी भी कहते हैं, यह भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध विराम रेखा है। यह भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध विराम रेखा है जो शिमला समझौते के बाद उन्नीस सौ बहत्तर में तैयार किया गया था। जो शिमला समझौते के बाद उन्नीस सौ बहत्तर में तैयार किया गया था। यह सियाचिन विवाद भारत पाकिस्तान के बीच है। यह सियाचिन विवाद भारत पाकिस्तान के बीच ही स्थित है। आगे है कि सियाचिन, सियाचिन लद्दाख में है। यह उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना द्वारा मेघदूत ऑपरेशन चलाया गया था। यह भारतीय सेना द्वारा मेघदूत ऑपरेशन चलाया गया था। विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर सियाचिन में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर सियाचिन में स्थित है। काला पानी विवाद भारत, भारत नेपाल के से संबंधित है। भारत और नेपाल के संबंधित है। और बोलेगा आगे है कि म्यांमार का पुराना नाम क्या है? म्यांमार का पुराना नाम तो बर्मा म्यांमार का पुराना नाम है। मैं बर्मा म्यांमार का पुराना नाम है। आगे है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा उन्नीस सौ सैंतीस में बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा, सॉरी उन्नीस सौ सैंतीस, थ्री सेवन है, थ्री सेवन। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ, देखिए अधिनियम बोलेगा, अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस है, लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस में बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। मॉडले जेल म्यांमार में बाल गंगाधर तिलक ने गीता रहस्य नामक पुस्तक की रचना की थी। रंगून वर्तमान में यांगून भी इसको कहते हैं वर्तमान में, यह म्यांमार का बड़ा शहर है जहां बहादुर शाह जफर की कब्र है, जहां बहादुर शाह जफर की कब्र है। हिमालय की श्रेणी अकारण्य म्यांमार में स्थित है। मैकमोहन भारत चीन के बीच की सीमा है जो उन्नीस सौ चौंतीस में, सॉरी उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ चौदह में शिमला समझौते के तहत हेनरी मैकमोहन द्वारा निर्धारित किया गया था। हेनरी मैकमोहन द्वारा निर्धारित किया गया था, जो कि उन्नीस सौ चौदह में किया गया था। आगे है केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में भारत अधिकृत क्षेत्र एवं चीन अधिकृत क्षेत्र जिसे अक्साई चीन कहा जाता है, जिसको अक्साई चीन कहा जाता है, यह है किसके बीच है? तो यह सीमा के वास्तविक नियंत्रण रेखा जिसको एल ए सी कहते हैं। एल ए सी बोलेगा तो भारत और चीन के बीच स्थित है और एल ओ सी बोलेगा तो भारत पाकिस्तान के बीच स्थित है।
आगे है कि डोकलाम, डोकलाम चीन व भूटान, डोकलाम चीन व भूटान के बीच एक विवादित क्षेत्र है जो सिक्किम के पास चीन के चुम्बी घाटी और भूटान के हा घाटी के बीच स्थित है। भारत भूटान के बीच शांति एवं मित्रता संधि 8 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को दार्जिलिंग में हुआ था। कहाँ हुआ था? दार्जिलिंग में हुआ था। डुरंड रेखा, डुरंड रेखा भारत एवं अफगानिस्तान के बीच अठारह सौ छियानवे में सर डुरंड द्वारा निर्धारित की गई थी। यह वर्तमान में यह रेखा अफगानिस्तान एवं पाकिस्तान के बीच स्थित है। पहले देखिए, यहाँ देखिए, ये भारत जैसे अफगानिस्तान हो गया ये क्षेत्र, जैसे देखिए ये अफगानिस्तान हो गया ये क्षेत्र, इसको अफगानिस्तान कहेंगे। और अगर ये बोलेगा जैसे ये क्षेत्र आ गया तो ये पहले भारत, इसी में आप बट कर जैसे कहा गया अगर बोले तो इसी में आपको ऐसे ये पाकिस्तान हो गया था, ऐसे बट गया था। अगर बोलेगा कि त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। भारत, भारत त्रिपुरा एवं बांग्लादेश के बीच सीमा शून्य रेखा कहलाती है। शून्य रेखा भारत के त्रिपुरा राज्य है, उसमें त्रिपुरा एवं बांग्लादेश के बीच सीमा रेखा शून्य कहलाती है, शून्य रेखा कहलाती है। न्यू मूर, न्यू मूर द्वीप तीस्ता नदी विवाद तथा फरक्का बैराज विवाद बांग्लादेश के बीच स्थित है, बांग्लादेश के बीच स्थित है। आगे है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित तीन बीघा कॉरिडोर है। पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित तीन बीघा कॉरिडोर है जो भारत एवं बांग्लादेश के दोहाग्राम और अंगोपोता इलाके को जोड़ता है। मैत्री एक्सप्रेस ढाका जो कि बांग्लादेश में स्थित है, बांग्लादेश में स्थित है और यह कोलकाता के बीच, जबकि समझौता एक्सप्रेस भारत पाकिस्तान के बीच, मैत्री एक्सप्रेस भारत बांग्लादेश के बीच और समझौता एक्सप्रेस भारत पाकिस्तान के बीच स्थित है। अगर आपको बोले बंधन एक्सप्रेस कोलकाता से बांग्लादेश के बीच स्थित है। बंधन एक्सप्रेस कोलकाता से बांग्लादेश के खुला शहर के बीच 2018 में प्रारंभ, प्रारंभ किया गया था। 2018 में प्रारंभ किया गया था। 2018 में प्रारंभ किया गया था। आगे है कि बोलेगा कि पड़ोसी देश से लगे भारतीय राज्य, पड़ोसी देश से लगे भारतीय राज्य, तो यहाँ पे अगर बोले आपको तो यहाँ देखिए पड़ोसी देश इधर है, पड़ोसी देश और भारतीय राज्य कौन कौन से हैं, तो यहाँ आपको अगर बता दें कि अगर बोलेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान से कौन कौन से भारतीय राज्य लगते हैं, तो पाकिस्तान से यहाँ देखिए ये तीन गो राज्य है और दो गो केंद्र शासित प्रदेश लगते हैं पाकिस्तान से। तो तीन गो राज्य कौन कौन से हैं, तो गुजरात, राजस्थान एवं पंजाब, ये तीन गो राज्य है पाकिस्तान से लगता है। और, और दो केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन सा है, तो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख है, ये पाकिस्तान से लगता है। तो यानी टोटल पाँच, तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश पाकिस्तान से लगता है। अफगानिस्तान से सिर्फ एक केंद्र शासित प्रदेश लगता है जो अभी वर्तमान में लद्दाख है, लद्दाख के नाम से जाना जाता है।
अगर बोलेगा चीन से कितना लगता है तो चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश लगता है। तो चीन से राज्य कौन कौन सा लगता है? तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एवं अरुणाचल प्रदेश राज्य चार है जो कि चीन से लगता है, और एक केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है, ये भी चीन लगता है, चीन से लगता है। आगे पांच सिर्फ राज्य है जो कि नेपाल से लगता है, बॉर्डर साझा करता है, तो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल एवं सिक्किम। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल एवं सिक्किम, ये पांच राज्य नेपाल से लग सटे हुए हैं। पांच राज्य नेपाल से सटे हुए हैं। और भूटान से बोलेगा तो भूटान से चार राज्य है जो कि सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश। सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, ये चार राज्य से भूटान से सटा हुआ है भारतीय राज्य। अगर आगे बोले कि <clears throat> बांग्लादेश से कितने राज्य हैं तो बांग्लादेश से पांच लगते हैं, पांच राज्य हैं जो कि लगते हैं अपना भारत बांग्लादेश से सटे हुए हैं। तो पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा एवं मिजोरम। त्रिपुरा एवं मिजोरम। तो कौन कौन से पांच राज्य बांग्लादेश से लग सटे हुए हैं? पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा एवं मिजोरम। म्यांमार से कितने हैं? तो म्यांमार से चार राज्य सटे हुए हैं। चार राज्य कौन कौन से हैं? तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये चार राज्य म्यांमार से सटे हुए हैं। आगे है कि पड़ोसी देश, पड़ोसी देशों की सीमा की लंबाई कितना है? पड़ोसी देशों की सीमा की लंबाई कितना है? तो यहाँ है बांग्लादेश की लंबाई है चालीस सौ चार हज़ार छियानवे पॉइंट सेवन किलोमीटर है। चीन का है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर है। पाकिस्तान का है तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर है। नेपाल का है एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर है। एक बार और देख लेते हैं, बांग्लादेश की कितना लंबाई है? तो चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर है, बांग्लादेश से लगती है भारतीय सीमा। और चीन का सीमा कितना कितना किलोमीटर से लगती है भारतीय राज्य? तो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर चीन की सीमा से लगती है। पाकिस्तान की सीमा से तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर पाकिस्तान की सीमा से लगती है भारतीय राज्य। और नेपाल लगती है एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर नेपाल की सीमा से लगती है। उसके बाद है म्यांमार से कितना लगता है? तो म्यांमार से लगता है एक हज़ार छः सौ तैंतालीस किलोमीटर सटा हुआ है भारतीय राज्य, भारतीय भारत सटा हुआ है। उसके बाद भूटान से सटा हुआ है छः हज़ार नौ छः हज़ार सॉरी छः हज़ार सॉरी छः सौ निन्यानवे छः सौ निन्यानवे सॉरी छः सौ निन्यानवे भूटान से छः सौ निन्यानवे किलोमीटर सटा हुआ है। और अफगानिस्तान से एक सौ छः किलोमीटर सटा हुआ है, एक सौ छः किलोमीटर सटा हुआ है अफगानिस्तान से। आगे है कि दो देशों के बीच सीमा रेखाएं, दो देशों के बीच की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो मैकमेहन रेखा, भारत और चीन के बीच की सीमा को मैकमेहन रेखा कहते हैं। रेड क्लिफ रेखा, भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। डुरंड रेखा, पाक अधिकृत पाक अधिकृत कश्मीर यानी पी ओ के जिसको कहते हैं, जो पाकिस्तान में अभी, पाकिस्तान के कब्जे में अभी है, एवं अफगानिस्तान, पी ओ के और एवं अफगानिस्तान के बीच को कहते हैं डुरंड रेखा कहते हैं।
आगे है हिंडनबर्ग रेखा। हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी एवं पोलैंड के बीच स्थित है। हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी एवं पोलैंड के बीच स्थित है। चौबीसवीं अक्षांश रेखा, चौबीसवीं अक्षांश रेखा भारत पाकिस्तान के बीच के कक्ष के पास स्थित है। चौबीसवीं समांतर रेखा भारत, चौबीसवीं समांतर रेखा भारत पाकिस्तान के बीच स्थित है। अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तरी एवं दक्षिणी कोरिया को स्थित है। भारत अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया के बीच स्थित है। उनचासवीं समांतर रेखा उत्तर अमेरिका एवं कनाडा के बीच स्थित है। उत्तर अमेरिका एवं कनाडा के बीच स्थित है। सब सत्रहवीं अक्षांश रेखा उत्तर एवं दक्षिण वियतनाम के बीच स्थित है। उत्तर एवं दक्षिणी वियतनाम के बीच स्थित है सत्रहवीं समांतर रेखा है। आगे है मैगी नॉट रेखा, जिसको सीज फ्राइड रेखा भी कहते हैं, यह जर्मनी एवं फ्रांस के बीच स्थित है। यह जर्मनी एवं फ्रांस के बीच स्थित है। आगे है ओडर नीस रेखा। ओडर नीस रेखा यह पूर्वी जर्मनी एवं पोलैंड के बीच स्थित है। यह पूर्वी जर्मनी एवं पोलैंड के बीच स्थित है। आगे है मैनरहीन रेखा रूस और फिनलैंड के बीच स्थित है। रूस एवं फिनलैंड के बीच स्थित। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पढ़ेंगे सौरमंडल एक दृष्टि में, सौरमंडल एक दृष्टि में। तो यहाँ देखिए सौरमंडल का मुखिया किसको कहते हैं? सूर्य को कहते हैं। सौरमंडल का मुखिया सूर्य को कहते हैं। सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या कितनी है? आठ है। सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या कितनी है? तो आठ है। सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह कौन है? तो बृहस्पति है। सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह बृहस्पति है। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो शनि है। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो शनि है। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो शनि है। अगर बोलेगा कि सबसे छोटा ग्रह कौन है, सबसे छोटा ग्रह कौन है? तो बुध है, जिसको मरकरी भी कहते हैं। सूर्य के सबसे निकटतम स्थित ग्रह कौन है? तो बुध है। सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह कौन है? तो बुध है। पृथ्वी के सबसे निकटतम स्थित ग्रह कौन है? तो शुक्र है। पृथ्वी के सबसे निकटतम ग्रह कौन है? तो शुक्र है। सूर्य और पृथ्वी से दूर स्थित ग्रह कौन है? तो वरुण है। सूर्य एवं पृथ्वी से दूर स्थित ग्रह कौन है? तो वरुण है। पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह कौन है? तो शुक्र एवं मंगल है। पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह कौन है? तो शुक्र एवं मंगल है। और बोलेगा सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह कौन है? तो शुक्र है। शुक्र सर्वाधिक गर्म एवं चमकीला ग्रह है। गर्म एवं चमकीला ग्रह है। सर्वाधिक ठंडा ग्रह कौन है? तो वरुण है, जो कि जिसको नेपच्यून भी इंग्लिश में कहते हैं।
वरुण की खोज कौन किए थे? तो जॉन गैले द्वारा अठारह सौ छियालीस में किया गया था। जॉन गैले द्वारा अठारह सौ छियालीस में किया गया था। सर्वाधिक ग्रहों वाला ग्रह कौन है? सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन है? तो बृहस्पति, जो बिरानवे है, जिसका बिरानवे है। अभी नया में खोजा गया है, फिलहाल में शनि का हो गया है, शनि का हो गया है, एक सौ से टप गया है। बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन है? तो बुध एवं शुक्र है, बुध एवं शुक्र है। लाल व हरा ग्रह कौन कौन से किसको कहते हैं? तो लाल ग्रह मंगल को कहते हैं और हरा वरुण को कहते हैं। लाल मंगल को कहते हैं, हरा वरुण को कहते हैं। पीला तथा नीला ग्रह किसको कहते हैं? तो पीला बृहस्पति को कहते हैं और नीला पृथ्वी को कहते हैं। पीला बृहस्पति को कहते हैं, नीला पृथ्वी को कहते हैं। आगे है लेटा हुआ ग्रह किसको कहते हैं? तो अरुण को लेटा हुआ ग्रह कहते हैं, जिसको यूरेनस कहते हैं। सर्वाधिक गैसों से घिरा ग्रह कौन है? तो अरुण है। सर्वाधिक गैसों से घिरा हुआ ग्रह कौन है? तो अरुण है। यूरेनस की खोज, यूरेनस की खोज किसने किया था? हर्शेल द्वारा अठारह सौ सॉरी सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में किया गया था। हर्शेल द्वारा सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में यूरेनस की खोज किया गया था। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन है? तो शनि है। शनि, शनि सबसे कम ग्रह क्षेत्र घनत्व वाला ग्रह है। यह पानी पर भी, समुद्र में भी तैरने लगेगा, इतना हल्का ग्रह है। पृथ्वी की वाहन या सूर्योदय का देवता शुक्र को कहा जाता है, शुक्र को कहा जाता है। भोर या साँझ का तारा, भोर या साँझ का तारा शुक्र यानी वीनस को कहा जाता है। शुक्र को इंग्लिश में वीनस कहते हैं। सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? तो ज्ञानीमेड, जो कि बृहस्पति का है। ज्ञानीमेड बृहस्पति का है। सबसे छोटा उप, सबसे छोटा उपग्रह कौन है? तो डिमोस है, जो कि मंगल का है। फोबोस एवं डिमोस ग्रह किसका है? तो मंगल का है। शनि का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो टाइटन है। शनि का सबसे बड़ा ग्रह टाइटन है। आगे है शनि ग्रह वलय, जिसमें जिसको वलय कहते हैं। शनि ग्रह में वलय जिसको छल्ला की संख्या कितना है? तो सात है। शनि की छल्ला की संख्या कितना है या वलय की संख्या कितना है बोलेगा तो सात है। शनि के रिंग्स की, रिंग्स के खोज गैलीलियो ने किया था। किसने किया था? शनि के रिंग्स की खोज गैलीलियो ने किया था। सबसे तेज एवं सबसे धीमी गति की परिभ्रमण करने वाला ग्रह कम से कम बृहस्पति और शुक्र है। बृहस्पति एवं शुक्र है। क्या बोला? सबसे तेज एवं सबसे धीमे, सबसे तेज करेगा, सबसे तेज एवं सबसे धीमे बृहस्पति एवं शुक्र है। आगे बोल रहा है सबसे, सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करने वाला ग्रह कौन है? तो यह बुध है, जो कि अठासी दिन में करता है। अठासी दिन में सबसे तेज चलता है कौन? तो सबसे यहाँ क्या था? सबसे तेज एवं सबसे धीरे। तो सबसे तेज चलता है बृहस्पति और सबसे धीमे चलता है शुक्र चलता है। और सबसे कम समय में बोलेगा परिक्रमा कौन करता है? तो बुध करता है अठासी दिन में, मात्र अठासी दिन में करता है।
आगे है पृथ्वी के विपरीत दिशा, पृथ्वी के विपरीत दिशा यानी पूर्व से पश्चिम, विपरीत दिशा होता है पूर्व की पश्चिम, पूर्व से पश्चिम में चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन है? तो शुक्र और अरुण है। पूर्व से पश्चिम पृथ्वी के विपरीत दिशा शुक्र और वरुण है जो कि पूर्व से पश्चिम, और बाकी जो ग्रह है जो कि पश्चिम से पूर्व की ओर चलती है। पृथ्वी से सबसे निकटतम तारे का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? तो 4.2 वर्ष लगता है। पृथ्वी से पृथ्वी से सबसे निकटतम तारे का प्रकाश, पृथ्वी से सबसे निकटतम तारे, तारे का प्रकाश पहुंचने में 4.2 वर्ष लगता है। सूर्य तथा चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो 8.3 मिनट लगता है, 8.3 मिनट लगता है। और इसको बोले सेकंड में कितना लगता है? तो 500 सेकंड लगता है या 1.3 सेकंड लगता है, यानी वन, वन पॉइंट थ्री मतलब वन मिनट थ्री सेकंड लगता है। अगर बोलेगा आपको कि भू स्थित उपग्रहों की, भू स्थित उपग्रहों की ऊंचाई कितना है? तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर है, छत्तीस हज़ार किलोमीटर है। बोलेगा क्षुद्र ग्रह स्थित है कहाँ? तो मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित है। क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित है। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन है? तो सेरेस है, जो कि खोज किया था पियाजी जी, पियाजी खोज इसके किए थे। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? चंद्रमा है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। सी ऑफ ट्राइक्विलिटी स्थित है चंद्रमा पर। सी ऑफ ट्राइक्विलिटी स्थित है चंद्रमा पर स्थित है। उसके बाद बौना ग्रह किसको कहते हैं? तो प्लूटो या यानी यम इसी को कहते हैं। प्लूटो को बौना ग्रह कहते हैं। इसको सेरम या एरीज भी कहते हैं। प्लूटो की खोज 1930 में किया गया था, जो कि टॉम बैग ने किया था इसका खोज। प्लूटो की खोज 1930 में टॉम बैग ने, ने किया था। ग्रहों की श्रेणी से हटा दिया गया था इसको कब? 2006 में प्राग बैठक में, प्राग बैठक में ग्रहों की श्रेणी से इसको हटा दिया गया था।